news कैसे बनती है, एडिट कैसे की जाती है, रिपोर्टर्स रिपोर्टिंग कैसे करते हैं, एक पूरी तरह बनी news को एंकर कैसे पढ़ती है, ये सब जानकारी लेने ग्रैंड एसीएन news पहुंचे ओम और विवान से हमने खास चर्चा की। ग्रैंड एसीएन news पहुंचे ओम और विवान ने सभी बातों का जवाब काफी बेबाकी से दिया।
ग्रैंड एसीएन news के कार्यालय पहुंच और जायजा ले रहे ये नन्हे यूट्यूबर हैं ओम और विवान। महज तेरह साल में ओम व नौ साल के विवान ने यूट्यूब में तहलका मचाने के बाद उन्होंने मीडिया की जानकारी लेनी चाहिए। news कैसे तैयार किया जाता है, कैसे एडिट होती है news, कैसे टाइप होता है और कैसे वीओ होता है, ये सब देखने ग्रैंड एसीएन news के कार्यालय पहुंचे नन्हे यूट्यूबर ने सभी चीज़ों की बारीकियों से जायजा लिया। इस दौरान हमने भी उन दोनों नन्हे यूट्यूबर ओम और विवान के अनुभवों को जानना चाहा और छोटी सी चर्चा की।
तो दर्शकों, आज का दिन हमारे लिए काफ़ी खास है। बता दें कि आज हमारे स्टूडियो में नन्हे यूट्यूबर्स ओम एंड विमान, जो कि यूट्यूब में अपनी काफ़ी अच्छी पहचान बना चुके हैं। इनके व्लॉग जो हैं इतने फेमस हैं, काफ़ी सारे इनके फॉलोअर्स हैं। इन्होंने आज ग्रैंड एसीएन का विजिट किया और जानना चाहा कि news कैसे बनती है, हम एंकरिंग कैसे करते हैं। तो हम सबसे पहले इन दोनों का स्वागत करेंगे। ओम एंड विवान, आप दोनों का स्वागत है।
Thank you. मुझे यहाँ पर बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। मैं यह जानना चाहता था कि news कैसे बनती है और आज मैंने यहाँ ग्रैंड एशियन के स्टूडियो विज़िट किया और मुझे यहाँ पर बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है।
मात्र तुम थर्टीन ईयर के हो, स्कूली विद्यार्थी हो और यूट्यूबर भी हो, तो कैसे सक्रिय रहते हो, कैसे करते हो, दोनों को मैनेज कैसे करते हो?
जी। जो मैनेज करना रहता है वो थोड़ा-सा डिफ़िकल्ट रहता है क्योंकि जहाँ नॉर्मली जो बच्चे लोग रहते हैं वो अपना ज़्यादातर आजकल टाइम सोशल मीडिया में व्यतीत करते हैं, गेम्स खेलते हैं। तो मैं भी ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि मैं बिल्कुल वो सब नहीं करता। जो उनमें से मैं टाइम निकाल के एडिटिंग करता हूँ, वीडियोज़ बनाता हूँ और फिर थोड़ा बहुत सोशल मीडिया यूज़ करता हूँ। तो मैं भी आप सबसे यही कहना चाहूँगा कि आप भी अपने काम पर अच्छे से ध्यान दीजिए। जो सोशल मीडिया का यूज़ है वो भी थोड़ा-सा आप कम कर दीजिए।
ओम, बहुत अच्छी बात ओम ने बताया। खासकर बच्चे जो हैं यूट्यूब में फुहड़ता और ये सब इस्तेमाल करते हैं, लेकिन ओम ने एक पहचान बनाते हुए अपने ऐसे ऐसे व्लॉग बनाए हैं जो कि प्रेरणा देता है। हाल ही में अभी मैंने सुना कि तुम छातागढ़ जाकर आए हो, वहाँ किस तरह का आपने व्लॉग बनाया और क्या वहाँ पर अचीवमेंट किया?
जी। जी, छातागढ़ में अभी हम गौशाला गए थे और छातागढ़ के एक बहुत ज़्यादा फ़ेमस मंदिर गए थे। तो गौशाला में हमने यह देखा कि एक्सीडेंटल जैसी गायज़ रहती हैं उनकी सेवा उन लोग कैसे करते हैं, जो भी जीव जंतु रहते हैं उनकी वह सेवा कैसे करते हैं, उनको खाना कैसे देते हैं। और हमने यह प्रेरणा ली कि हम लोग अपनी तो अच्छे से देखभाल कर ही रहे हैं तो साथ ही साथ में हमको प्रकृति की भी देखभाल करनी चाहिए। और हम मंदिर में भी गए, भगवान के दर्शन भी किए हमने और वहाँ पे अपने माइंड को पीस पीसफुल इन्वायरमेंट में हम लोग एंजॉय भी करके आए, जो कि बहुत ज़्यादा अच्छा एक्सपीरियंस रहा।
अभी और मात्र थर्टीन ईयर के हो, आने वाले और समय में और किस तरह का यूट्यूब में अपनी पहचान बनाओगे और क्या क्या नया लाओगे?
जी। जी, तो नया की तो बात यह है कि मैं हमेशा नई-नई चीज़ों के बारे में खोज करता रहता हूँ और भी मैं वीडियोज़ देखते रहता हूँ यूट्यूब में और आइडिया निकालता हूँ कि मुझे और नई-नई क्या लोगों को जानकारी देनी चाहिए। और यूट्यूब सिर्फ मैं ऐसी फ़नी वीडियोज़ के लिए नहीं बनाता हूँ, एंटरटेनमेंट के लिए नहीं बनाता हूँ, सारे एज ग्रुप वाले मेरी वीडियोज़ को देख सकते हैं और सब उससे इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। तो मेरा यह मोटिव रहता है कि सबको एक सही मायने में इन्फॉर्मेशन दी जाए।
हाँ, देखा था मैंने एसपी सर का जब तुमने इंटरव्यू लिया था, वो तो काबिले तारीफ़ था। हमारे बीच नन्हा विमान भी है, ऑटोमोबाइल में काफ़ी रुचि रखने वाला और जानवरों से काफ़ी प्रेम करने वाला विमान भी ऑटोमोबाइल में काफ़ी जानकारी रखता है। आगे तुम क्या करना चाहते हो कि जैसा बड़ा भाई ओम जो है वो यूट्यूब में सक्रिय है, तुम क्या करना चाहते हो, अपनी कैसी पहचान बनाना चाहते हो?
मैं जज बनना चाहता हूँ।
जज बनना चाहते हो। पापा का तो वो है कि तुमको ऑटोमोबाइल में और आगे ला करके तुम्हारे साथ काम करेंगे।
हाँ वो भी कर सकता हूँ, जज भी बन सकता हूँ, जो पसंद आएगा वो कर लूँगा।
जानवरों के प्रति तुमको काफ़ी प्रेम है। अभी हाल ही में तुमने दो डक की बहुत मदद की थी जो सबको काट रही थी, उसको तुमने बचाया, उसकी तुमने देख रेख की, क्या कहना चाहते हो?
अच्छा लगा बहुत।
अच्छा लगा।
हाँ।
दोनों में से मम्मी का लाडला कौन है?
अ, हम लोग दोनों में ही है, लेकिन ये थोड़ा ज़्यादा शरारत करता है, तो मतलब लाडला तो यही है, ऐसा हम लोग समझ सकते हैं, क्योंकि सबसे ज़्यादा शरारत दिन भर यही करते रहते हैं।
और आज जो ग्रैंड एसीएन का विजिट किया तुमने, क्या पाया, कैसा लगा, कैसे news कैसे बनती, कैसे एंकरिंग होती, क्या लगा तुम्हें?
मैं जब ग्रैंड एशियन का आज जो स्टूडियो है उसमें जब विज़िट किया तो मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। सबसे पहले जो ये स्टूडियो है ये मैं कहना चाहता हूँ कि बहुत ज़्यादा सुंदर है। जो भी यहाँ पे वॉल में कलर यूज़ किए गए, पेपर वॉलपेपर यूज़ किया गया है, बहुत ज़्यादा अच्छा कलर है उसका। और आज मैंने ये भी देखा कि यहाँ पर पूरी चारों तरफ कैसे ग्रीन स्क्रीन यहाँ पर लगाई गई है और बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। और यह मैंने एडिटिंग रूम भी विज़िट किया और वहाँ पर देखा कि कैसे वहाँ पर पीसी रखे गए हैं और कैसे एडिटिंग होती है, तो मुझे काफ़ी सारी अच्छी नॉलेज भी यहाँ से मिल गई।
तो आप दोनों का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे स्टूडियो का विजिट करने के लिए।
Thank you. और मुझे भी बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। मैंने नई नई सबसे बड़ी बात नॉलेज गेन की। जब भी मैं कहीं पर भी जाता हूँ तो आ, मैं हमें मैं हमेशा नई नई चीज़ों के बारे में जानना चाहता हूँ। जब भी मैं कभी भी व्लॉग बनाने जाता हूँ तो यह नहीं कि सिर्फ मैं नॉलेज दे रहा हूँ, बल्कि मैं नॉलेज भी गेन करना चाहता हूँ ताकि वो मेरे फ्यूचर में काम भी आए।
यूट्यूब मीडिया में काफ़ी वो, वो रखता है समझ, और यूट्यूबर के आजकल काफ़ी डिमांड भी है, क्या मीडिया में आना चाहोगे?
जी। आ, हाँ, मीडिया में मैं आ सकता हूँ अगर मुझे ज़्यादा अच्छा लगा तो, रुचि मिली तो। वैसे मुझे यूट्यूब इसलिए पसंद है क्योंकि यूट्यूब में हमें हम लोग नई नई इन्फॉर्मेशन के छोटे छोटे क्लिप्स डालते हैं, जिससे लोगों को काफ़ी ज़्यादा अच्छा भी लगता है। शॉर्टली हम एक फ़ोन फ़ोन से अच्छे से रिकॉर्ड करके लोगों को इन्फॉर्मेशन दे सकते हैं और ये बहुत ज़्यादा अच्छा साधन भी रहता है।
तो धन्यवाद दोनों का हमारे स्टूडियो को विजिट करने।